आप किसी की सांस की जाच करते हैं तो उन्हें मृत कोशित कर सकते हैं, लेकिन वे अभी भी सम्वेदनाय महसूस कर सकते हैं। चीन में उडान की एक पूरी पद्धती है। आपने उन फिल्मों को देखा होगा जहां उन्हें उडान में महारत हासिल है और वे थोड़ा बहुत यहां वहां उड़ सकते हैं। इसे सक्रिये बनाने के लिए योगा भास्य हैं। अगर व्यान घटने लगता है तो आपके जीवत होने के बावजूत शरीर सडने लगेगा। कुछ प्रकार के सामके जहर हैं जो ऐसा कर सकते हैं। यही कारण है कि इस संस्कृती में 14 दिनों तक चलने वाली रस्मे हैं। सद्गुरु, आपने जीवन के बारे में बताया और इससे एक बड़ा सवाल खड़ा होता है जो डॉक्टर्स जीवन के बारे में रखते हैं। अब वे कहते हैं कि हमारे शरीर में एक खरब कोशिकाएं हैं। और इन में से प्रतेक कोशिका अपने आप में जीवित है और जब आप कहते हैं कि रोगी जीवित नहीं है या सिर्फ इतना है कि मस्तिश्क दो या तीन मिनट के बाद मर जाता है लेकिन शरीर का एक बड़ा हिस्सा अभी भी जीवित है वो आप बदल गया है डॉक्टर कह रहे हैं कि मस्तिश्क 10-10 घंटे तक जीवित रहता है आज ये नया है तो वा मर चुका है लेकिन मस्तिश्क जीवित है उसकी तवचा, उसकी मांसपेशियां, उसकी हड्डियां कई घंटों तक जीवित रहती है तो जब हम कहते हैं कि वह मर चुका है लेकिन उसके शरीर का एक बड़ा हिस्सा अभी भी जीवित होता है और ये कोशिकाएं मरीज के मर चुकने के बाद भी अगर आप कोशिकाओं को लेते हैं और उन्हें एक कल्चर आप में से जो हर दिन शेव कर रहे हैं, आपके मरने के बाद भी हमें फिर भी आपको शेव करना पड़ेगा, आपको ये पता है। इसलिए मैं तैयार हूँ, अभी आपने पूछा कि जब कोई मर चुका है, तब भी कोशिकाएं, कुछ कोशिकाएं सक्रियक क्यों रहती हैं। जैसा कि मैंने कहा, मृत शरीर की 10-11 दिनों तक शेव की जाती है। ऐसा इसलिए हैं। जिसे हम शारीरिक स्तर पर जीवन कहा रहे हैं। वो कई अलग स्तरों पर एक प्रणाली है। इसमें हार्डवेर है और इसमें सॉफ्टवेर है। आप तो हार्डवेर की किंद्र में हैं, हड्डियों के। सॉफ्टवेर भी उतना ही महत्वपूरुण है। वरना एक कोशिका को कैसे पता चलेगा कि ये एक मानव कोशिका है, कि ये एक सुवर की कोशिका या पेड की कोशिका या कुछ और नहीं है। इसे कैसे पता चलता है। क्यूंकि ये एक पूरा सॉफ्टवेर मौजूद है, या दाश्ट हैं, विकास मूलक या दाश्ट, अनुवांशिक या दाश्ट, कार्मिक या दाश्ट, सिस्टम में हर कोशिका में विभिन प्रकार की या दाश्ट भरी गई हैं, ताकि ये कभी ब्रहमित न हो, अगर आप तीन दिनों तक कुत्ते का भूजन खाते हैं, तो आप क जिसे हम जीवन शक्ति के रूप में मान रहे हैं। योग में हम इसे प्राण कहते हैं। ये पांच बुनियादी आयामों में खुद को अभिव्यक्त करता है। इसके दूसरे रूप भी हैं जो बहुत जटिल हैं। मैं पांच मूल रूप। इनके अलग-अलग कार्या हैं। प्राण का संबंध सांस, श्वसन क्रिया और विचार प्रक्रिया से है। अगर प्राण वायू शीन हो जाती, तो आपकी श्वसन क्रिया चली जाएगी। तो तुरंथ डॉक्टर जांच करते हैं और कहते हैं ये मर चुका है। वे उनकी छाती को पंप करने की कोशिश करेंगे, अगर संस वापिस नहीं आई, तो वो मर चुका है। श्वसन प्रक्रिया और आपके फेंफिडों का काम सीधे तोर पर जुड़े हुए हैं। एक बार श्वसन बंद हो जाता है, तो वो प्रक्रिया स्वभाविक रूप से खत्म हो जाएगी। तो प्राण वायू जा चुकी है। ऐसा नहीं है कि ये एक के बाद एक जाएंगी। वो एक ही समय में जाएंगी। लेकिन एक के जाने का मतलब है कि ये चला गया है। अगर समान वायू चली जाती है, ये सिस्टम में गर्मी पैदा करने का कार्य करती है। तो एक बार जब समान वायू हलकी बढ़ने लगती है, तो शरीर ठंडा होने लगता है। और ये अकड़ने भी लगता है। करके उन्हें मृत खोशित कर सकते हैं, लेकिन वे अभी भी सम्वेदनाओं को महसूस कर सकते हैं। ऐसे कई मामले सामने आये हैं, जहां लोग घबरा गए हैं, क्यूंकि एक मृत शरीर में थोड़ी हरकत हुई थी। ऐसा बार-बार कई-कई बार हुआ है, कि जब किसी को मेडिकल द्रिष्टी से मृत खोशित कर दिया गया था, लेकिन शरीर में फड़कन हुई, जो बहुत हलके तरीके से होती है, क्यूंकि सम्वेदन गतिविधी अभी भी जारी है। जीवन को अभी भी पूरा यकीन नहीं है कि ये खत्म हो गया है। ये अभी भी अपनी ओर से एक कोशिश कर रहा है। जब ओदान वायू चली जाती है, तब शरीर का हलकापन भी चला जाता है। जब मैं हलकापन कहता हूँ, देखिए, आप वजन में सत्तर या अस्सी या जो भी संख्या में हो, मुझे शमा करें, हो सकता है कि आपका वजन पचास या पचपन किलोग्राम हो, जो भी आपका वजन है। मान लीजे आप अभी बहुत खुश और जीवन थें। आपको खुद पर पचास किलोग्राम का वजन महसूस नहीं होता है, है ना? लेकिन वजन मौजूद है, अगर आप वजन की मशीन पर खड़े हैं, तो ये दिखाएगी, लेकिन जब आप चलते हैं, तो ये महसूस नहीं होता, क्यूंकि ये उदान एक उच्छाल पैदा करता है, इससे आपको गुरुत्वा कर्शन का बल कम महसूस होता है, इसे सक्रिय करने के लिए योगा भास्य हैं, चीन में उदान की एक पूरी पद्दती है, आपने उन फिल्मों को देखा होगा, हॉलिवूड फिल्में, वो कौन सी हैं? क्राउचिंग टाइगर या ऐसा ही कुछ, क्या? हाँ, तो ये उदान की संस्थाएं हैं, जहां उन्होंने उदान में महारत हासिल की है, जहां वे हवा में थोड़ा बहुत यहां-वहां तैर सकते हैं, खैर फिल्मों में थोड़ा बढ़ा चड़ा कर होता है, लेकिन शरीर ज्यादा हलका, ज्यादा उच्छाल वाला बन जाता है, एक मार्शल आर्ट फाइटर के लिए उच्छाल का होना बहुत महत्वपूर्ण है, ऐसे कई मामने सामने आये हैं, जहां कुछ बैले डांसर और मार्शल आर्ट एक्सपर्ट्स ने वो कर दिखाया है, जो शारीरिक रूप से संभव नहीं लगता था, वे उतनी उच्छाई तक उच्छले जिसे सभी बहुत एक विज्यानिकों ने बिल्कुल असंभव माना, लेकिन सिर्फ ज्यादा उच्छाल पैदा करके वो उस तर से आगे निकल गए, तो उदान उच्छाल को तै करता है, एक बार जब उदान कम होना शुरू होता है, अचानक शरीर भारी हो जाता है, वजन हमेशा वही रहता है, वजन नहीं बढ़ता, लेकिन अब आप ज्यादा वजन महसूस करते हैं, क्योंकि उदान चला गया है, डॉक्टरों को ये पता हो सकता है, शायद डॉक्टर ये काम नहीं करते, जो लोग अस्पताल में काम करते हैं, वो जानते होंगे एक जीवित व्यक्ति को और एक मृत व्यक्ति को उठा कर ले जाना, इसमें एक बड़ा अंतर होता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उदान चला गया है, अब कोई उच्छाल नहीं, चौथे आयाम को व्यान कहते हैं, इसकी प्रकृती सनरक्षन की है, अगर व्यान घटने लगता है, तो आपके जीवत होने के बावजुद शरीर सड़ना शुरू हो जाएगा, कुछ खास तरह के सांप के जहर हैं, जो ऐसा कर सकते हैं, अगर वो आपको काड़ते हैं, तो आप मरेंगे रहीं, लेकिन शरीर के अंग वास्तव में अलग होकर गिरने लगेंगे, क्यूंकि व्यान घट रहा है, और अंग अलग होने लगेंगे, तो जैसे ही व्यान कम होता है, सड़ने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी. योग में ऐसी पद्दितिया हैं, जहां हम चाहते हैं कि सभी सातों लगभग एक साथ ही निकलें, हम चाहते हैं कि ये सभी एक डेड़ घंटे के भीतर ही चले जाएं, सामान्यम रित्यू की स्थिती में ये उस व्यक्ति की उम्र पर निर्भर करता है कि कोई खास शरीर कितना जीवन्त है, उस आधार पर इसमें लंबा समय लग सकता है, जब मैं लंबा समय कहता हूँ तो इसमें 14 घंटे तक लग सकते हैं, व्यान को शरीर छोड़ने में 14 दिन तक लग सकते हैं, यही कारण है कि इस संस्कृति में आपके पास 14 दिनों तक चलने वाले अनुष्ठान है, क्योंकि उन्हें लगता है कि व्यान अभी भी मौजूद हो सकता है, क्योंकि जब आप किसी व्यक्ति को दफनाते हैं, तो व्यान अभी भी वहां मंडरा सकता है, तो 14 दिन तक यही कारण है कि एक देड़ घंटे के भीतर इस संस्कृति में ऐसा नियम था, अगर कोई मर जाता है, तो एक देड़ घंटे के भीतर ही आपको उनका दहा संस्कार कर देना चाहिए, लेकिन फिर गलतियां हुई, जब वे अभी भी जीवित थे, किसी ने उन्हें अंतिम संस्कार की चिताबर डाल दिया, तो उन्होंने इसे चार घंटे तक बढ़ा दिया, चार घंटे के भीतर आपको दहा संस्कार कर देना चाहिए, लेकिन आजकल कुछ और मुद्दे हैं, इसके बारे में हर तरह के मुद्दे हैं, तो लोग एक दिन, दो दिन इंतजार करते हैं, बेटी अमेरिका में हैं, उसे आना है, वो तीन दिन बाद आएगी, और वे इंतजार करेंगे, लेकिन ये सोच उसके लिए है, जो मर चुका है, हमें ये समझना चाहिए, आप, आप लोगों को मरा हुआ डाइगनोज नहीं करते, आप उन्हें मरा हुआ घोशित करते हैं, ठीक, इसमें अंतर है, तो जब आप उन्हें मरित खोशित करते हैं, तो आपके लिए वो मर चुके होते हैं, जहां तक उस व्यक्ति का सवाल है, एक तरह से, उसके साथ जो हुआ है, वो ये है कि वो शरीर से निकल गया है, उसने अपना शरीर खो दिया है, जीवन भर वो यही सोचता रहा कि वो एक शरीर है, उसे कभी एहसास नहीं हुआ कि हम जो भौतिक पदार्थ ढोते हैं, वो इस धर्ती से एकठा किया हुआ है, उसने कभी इसका एहसास नहीं किया, जब वो अचानक शरीर से बाहर खिसक जाता है, तो वो शरीर के आसपास मंडराता है, क्यूंकि उसने अपनी भेदकारी बुद्धी मता खो दी है, एक बार जब आप शरीर छोड़ देते हैं, तो भेदकारी बुद्धी मौजूद नहीं होती, तो वो उस शरीर के आसपास मंडराता है, तो इस संस्कृती में हमने कहा कि जिस शन हम निश्चित हैं कि कोई व्यक्ती पक्के तौर पर मर चुका है तो आपको तुरंत उसका अंतिम संस्कार कर देना चाहिए क्यूंकि ये उस मृत व्यक्ती के लिए अच्छा है ताकि उसे पता चल जाए कि खेल खत्म हो गया है और ये जीवित लोगों के लिए भी अच्छा है आपने देखा होगा कि अगर कोई व्यक्ती जो आपको बहुत प्रिय है मर जाता है और उसका शरीर यहां पड़ा है तो आपको मती भ्रह्म होता रहता है हो सकता है कि वो बस सो रहे हों हो सकता है कि वो ओट पैठें और हो सकता है कि कोई चमतकार हो जाए शायद कुछ और हो जाए ये अनवश्यक रूप से चलता रहेगा आप देखेंगे कि लोग रो रहे हैं और बड़ा भावनात्मक नाटक हो रहा है लेकिन जिस पल आप उनका अंतिम संसकार करते हैं तो आप देखेंगी कि हर कोई शांत हो जाएगा क्या आपने इस पर गौर किया है? हमेशा क्यूंकि अब हर कोई जानता है कि खेल खत्म हो चुका है तो ये जीवेत के लिए है और ये मृतक के लिए है तो जीवन के द्वारा इस सिस्टम को छोड़ने के संबंध में ये बहुत उल्जा हुआ है ये कोई बुलबुला नहीं है जो फूटकर ऐसे चला जाएगा ये चरण बद्ध तरीके से निकलता है क्यूंकि ये चरण बद्ध तरीके से अंदर आया है और ये चरण बद्ध तरीके से ही जाएगा